नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो एक बड़ी ही शानदार खबर आप सभी के लिए लेकर आया हूं। ISRO अपना अगला मेगा मिशन तैयार कर चुका है और उसको लॉन्च करने की भी जो डेट है वो सामने आ चुकी है। जिस मिशन की हम बात कर रहे हैं that is the Aditya L1 mission, जिसको कि हम लोग लॉन्च कर रहे हैं in order to study the sun. ये ISRO का पहला ऐसा मिशन होगा जिसको कि हम लोग सन को स्टडी करने के लिए लॉन्च करने वाले हैं। आप लोग यहां पर देख पाएंगे द हिंदू की ये वाली खबर है, कुछ ही दिन पहले सामने आई थी। India first mission to study the sun getting ready for launch. इतना ही नहीं बल्कि इसका एक और एविडेंस आप लोग अगेन देख पाएंगे कि ISRO का जो Aditya L1 mission है, जो कि इंडिया का पहला solar mission है, ये भारत का जो स्पेस पोर्ट है, यानी कि वहां पर जहां से हमारे जितने भी मिशन लॉन्च करे जाते हैं, ये वहां पर पहुंच चुका है। मतलब कि बहुत ही जल्द अब इस मिशन को लॉन्च करने वाले हैं और इसकी जो टेंटेटिव डेट है वो भी सामने आ चुकी है। ISRO के जो चेयरमैन हैं मिस्टर एस सोमनाथ, इन्होंने बोल दिया है we are expecting to launch Aditya by the end of August, या फिर इन्होंने साथ में यह भी कहा कि हो सकता है कि सितंबर के पहले हफ्ते में शायद हम इसको लॉन्च कर देंगे। मतलब कि आज से 15-20 दिन के अंदर अंदर आपको जो Aditya L1 mission है उसकी लॉन्चिंग भी देखने को मिलने वाली है। सो, इसी मिशन के बारे में बात करेंगे, क्यों ये बहुत ही खास है, इसको L1 क्यों कहा जाता है ये भी जाना जाएगा, और कैसे इस मिशन के लॉन्च होने के बाद भारत एक विशिष्ट देशों की सूची में शामिल होगा वो भी समझा जाएगा। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बताना चाहूंगा कि हमारा जो आखिरी बैच है उड़ान एक्स का वो शुरू होने वाला है फ्रॉम फर्स्ट ऑफ सितंबर। अगर आपने अभी तक भी बैच में एनरोल नहीं किया है, do not waste any more time, अभी जाइए बैच में एनरोल कर लीजिए। इस बैच का जो प्राइस है that is only and only double nine double nine, मात्र दस हजार में आपको संपूर्ण यूपीएससी सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी आपके घर बैठे बैठे आपको करवाई जा रही है। जीएस की, प्रीलिम्स और मेंस की, टेस्ट सीरीज की, सीसैट की सभी चीजें इसमें कवर करवाई जाएंगी और साथ में ऑप्शनल के बैचेस भी शुरू हो चुके हैं। अगर आप चाहते हैं तो वहां पर जाकर के भी एनरोलमेंट ले सकते हैं। मात्र दस हजार रुपए में आपको ऑप्शनल के बैचेस भी अवेलेबल करवाए जा रहे हैं। दोस्तों अगर आप दोनों को कंबाइन करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। जीएस ऑप्शनल का कॉम्बो वो अवेलेबल है मात्र सत्रह हजार रुपए में। इन सभी कोर्सेज में एनरोल करने के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, पिंड कमेंट में भी दिए गए हैं। यदि आपने एनरोल नहीं किया अभी जाइए एनरोल कीजिए। ध्यान रखिए you have to use the coupon code ANIUPSC so that आपको मैक्सिमम डिस्काउंट्स यहां पर मिल सके।
दोस्तों इन्हीं बैचेस में मैं आपके लिए साइंस एंड टेक को लेने वाला हूं, तो आज का जो टॉपिक है वो भी साइंस एंड टेक का ही टॉपिक है। इसी तरीके से आपको क्लासेस में पढ़ाया जाएगा डिटेल में, डेप्थ में, जो भी चीजें यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से रेलेवेंट है। ऑल्सो हमने pathfinder पास को भी लॉन्च किया है, जिसका इंट्रोडक्टरी प्राइस फिलहाल केवल बीस हजार रुपए रखा है, जिसमें आपको क्लासेस के साथ साथ और भी बहुत सारी चीजें अवेलेबल करवाई जाएंगी। जो भी हम लोग नई नई इनिशिएटिव्स लेकर आएंगे वो सभी चीजें आपको अवेलेबल करवाई जाएंगी। ये पास दो साल तक वैलिड होगा और माइंड मैप्स हुए, केस स्टडीज हुई, ये सभी चीजों के जो कोर्सेज हैं आपको टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट इस पास के तहत अवेलेबल करवाए जाएंगे। इसमें एनरोल करना चाहते हैं तो इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। ऑल राइट, सो क्या देखने को मिला है? सो इंडिया का जो पहला solar mission है Aditya L1, वो ऑलरेडी जो हमारा इकलौता स्पेस पोर्ट है श्रीहरिकोटा में, यहां पर आप देख पाएंगे हमारा जो स्पेस पोर्ट है आंध्र प्रदेश में श्रीहरिकोटा में, वहां पर यह पहुंच चुका है। ISRO को उम्मीद है कि या तो एंड ऑफ अगस्त में या फिर अर्ली सितंबर में इसको लॉन्च कर दिया जाएगा। ISRO का ऑफिशियल स्टेटमेंट भी सामने आया है, इसको आपके लिए पढ़ देता हूं। Aditya L1 first space based Indian observatory to study the sun is getting ready for the launch. The satellite which was realized at the U R Rao Satellite Center, मतलब कि जिसकी पूरी असेंबली और सब कुछ जो है वो इस सेंटर में हुआ था। It has now arrived at the S D S C S H A R, ये स्टैंड करता है सतीश धवन स्पेस सेंटर के लिए और ये श्रीहरिकोटा में अब पहुंच चुकी है। अगर Aditya L1 mission की बात करें तो दोस्तों इसको लॉन्च किया जाएगा using the polar satellite launch vehicle. थोड़ा सा ये अचंभे वाली बात है कि इवन दो हमारे पास जीएसएलवी है, लेकिन फिर भी हम लोग PSLV के माध्यम से ही इसको लॉन्च करेंगे, बिकॉज Aditya L1 को परिकल्पित आज से बहुत साल पहले किया गया था। उस टाइम पे इसकी जो पूरी डिजाइनिंग थी, इसका जो पूरा मैन्युफैक्चरिंग था, ये PSLV को ही ध्यान में रखते हुए बनाया गया था। और ये बड़ी बात है अपने आप में, बिकॉज PSLV हमारा वही वाला लॉन्च व्हीकल है जिसके माध्यम से हमने चंद्रयान वन को लॉन्च किया था। इनफैक्ट जिसके माध्यम से हमने दोस्तों जो मंगलयान मिशन था, मार्स ऑर्बिटर मिशन था, उसको भी इसी के माध्यम से लॉन्च किया गया था। अब उसी लॉन्च व्हीकल के चलते हम लोग Aditya L1 को भी लॉन्च करने वाले हैं। Aditya L1 में आपको सेवन पेलोड्स देखने को मिलने वाले हैं। पेलोड्स के नाम आपको यहाँ पे दिए हुए हैं, ये नाम उतने इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन ध्यान रखिए इसमें चार पेलोड्स जो हैं वो काम करेंगे जो कि सन को डायरेक्टली व्यू करने का काम करेंगे, और जो बचे हुए तीन पेलोड्स हैं वो बेसिकली इस आदित्य मिशन के अंदर लगाए गए हैं, जो कि उन जो डेटा को कलेक्ट किया जाएगा उसको फिर स्टडी किया जाएगा, उसको एनालाइज किया जाएगा, तो वो सारा का सारा काम बाकी के तीन पेलोड्स के द्वारा किया जाएगा। Aditya L1 का ऑब्जेक्टिव क्या है, देखिए भारत के द्वारा लॉन्च किया जाने वाला ये पहला मिशन है जिसके चलते हम लोग सन को स्टडी करने वाले हैं। तो इसके कुल मिला के दो बड़े ऑब्जेक्टिव्स हैं। एक तो जो सन की लेयर्स होती हैं, जिसको आप यहां पर देख पाएंगे, सन की जो आउटर लेयर्स होती हैं, फोटोस्फेयर, क्रोमोस्फेयर, उसके बाद कोरोना, एक तो इनको स्टडी करने का काम बेसिकली करने वाला है। सो ये सन की कोरोना वगैरह को स्टडी करने का काम करेगा। सेकेंडली, सन से बाहर आने वाली बहुत सारी एमिशंस होती हैं, जिनको आपने सुना भी होगा, सोलर विंड्स को, सोलर फ्लेयर्स को, उसके बाद कोरोनल मास इजेक्शंस को, इनको भी स्टडी करने का काम Aditya L1 mission करने वाला है। सोलर विंड्स क्या होती हैं? सोलर विंड्स बेसिकली सूर्य से निकलने वाली चार्ज्ड पार्टिकल्स वाली जो विंड्स होती हैं उनको सोलर विंड्स कहा जाता है। ये चौबीसों घंटे सूरज में से निकलती ही रहती हैं, कंटिन्यूसली सूरज में से निकलती रहती हैं, जो कि सन की जो मैग्नेटिक फील्ड है उसको स्पेस में लेकर चली जाती हैं। जो सोलर फ्लेयर्स होती हैं ये सोलर विंड्स की तुलना में थोड़ी स्ट्रांग होती हैं और ये सडन रिलीज से निकलती हैं, एकदम धमाके की तरह निकलती हैं और ये जो है बहुत ज्यादा पावरफुल होती हैं। तो इनको भी स्टडी करने का प्रयास किया जाएगा। एंड कोरोनल मास इजेक्शंस, जो कि एक तरीके से सोलर प्लाज्मा के बड़े-बड़े बादलों की तरह एकदम से एमिट होता है, जो कि उसके बाद आपको सोलर सिस्टम में देखने को मिलता है, तो इनको भी स्टडी करने का प्रयास बेसिकली Aditya L1 करने वाला है। सो ये केवल सन की लेयर्स को नहीं बल्कि वो एमिशंस जो कि अल्टीमेटली आकर के धरती को भी अफेक्ट करती हैं, because जो सोलर विंड्स और सोलर फ्लेयर्स होती हैं, ये कहा जाता है कि धरती के ऊपर जो टेलीकम्युनिकेशन सिस्टम्स चल रहे हैं, जो धरती के इर्द गिर्द सैटेलाइट्स चल रही हैं, उसमें भी इंटरफेयर करती हैं। सो उनको भी स्टडी करने का काम करने वाला है। नाउ इसको लॉन्च करके पोजीशन कहां पे किया जाएगा, वही सबसे इंटरेस्टिंग चीज है। The mission will be launched by ISRO to the L1 orbit. दोस्तों जो L1 orbit है इसकी जो दूरी है ये डेढ़ million kilometres from the earth आपको देखने को मिल जाती है। Talking about the L1 orbit, तो L1 orbit क्या चीज है? देखिए स्पेस में कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिनको कि हम लोग लग्रांज पॉइंट्स या फिर लग्रांजियन पॉइंट्स बोलते हैं। ये ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि स्पेस में आपको केवल पांच ही पॉइंट्स देखने को मिलते हैं। With respect to earth sun system की बात कर रहा हूं, ये अलग-अलग प्लैनेट्स के लिए अलग-अलग होते हैं। अर्थ के लिए आपको कुल मिला के ऐसे पांच पॉइंट्स देखने को मिलते हैं। L1 हुआ, L2 हुआ, L3, L4, L5, आपको कुल मिला के पांच पॉइंट्स देखने को मिलते हैं। इन पॉइंट्स की खासियत क्या है? ये ऐसे पॉइंट्स हैं जहां पर धरती के द्वारा लगाया जाने वाला जो ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है और जो सूर्य के द्वारा लगाया जाने वाला ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, ये आपस में बैलेंस में आ जाते हैं, इक्विलिब्रियम में आ जाते हैं। मतलब कि यहां पर ना तो आपकी जो सैटेलाइट है वो सन की तरफ खिंचेगी, ना आपका जो सैटेलाइट है वो धरती की तरफ खींचने वाली है। ये पॉइंट्स बहुत ही स्पेसिफिक हैं, मतलब कि अगर थोड़ा सा भी इधर हुए तो पॉसिबल है कि वो वाली जो सैटेलाइट है वो खिंची चली जाएगी टुवर्ड्स the Sun. अगर यहां से थोड़ा सा भी इधर हुए तो वो शायद सन की तरफ खिंच जाएगी। अगर थोड़ा सा भी इधर हुए तो वो आउटर सोलर सिस्टम में चली जा सकती है, because दूसरे जो सेलेस्टियल बॉडीज हैं उनका वहां पर जो ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन फोर्स है वो लग जाएगा। सेम गोज L टू के लिए, एल फोर के लिए, एल फाइव के लिए। तो ये वाले जो पॉइंट्स हैं इन्हीं को लग्रांजियन पॉइंट्स कहा जाता है, because एक फिजिसिस्ट थे जोसेफ लग्रांज जिनके द्वारा इनकी खोज करी गई थी। इसी पॉइंट पे जो L1 का पॉइंट है, क्योंकि यहां पे इक्विलिब्रियम मेंटेन्ड है, इसी पॉइंट पे बेसिकली आपका जो ये वाला आदित्य मिशन है इसको स्टेशन किया जाएगा। L1 refers to Lagrangian points, one of five points in the orbital plane. They are positions in space where the gravitational forces of a two body system like the sun and the earth produce enhanced regions of attraction and repulsion. लेकिन अल्टीमेटली बेसिकली वहां पर आपका वो जाकर के स्टेबल हो जाता है, वहां से हिलता नहीं है। नाउ L1 तो केवल एक पॉइंट हुआ जहां पर जाकर के आप उसको रखोगे, लेकिन आप अपनी जो मिशन है उसको वहां पर जाके रखते नहीं हो। वहां पर एक ऑर्बिट बना हुआ है जो कि जिसके जिसमें कि वो घूमता रहता है। यहां पर जो L1 है, यहां पर दोस्तों एक ऑर्बिट आपको देखने को मिलता है जिसमें कि आपका मिशन इस तरीके से घूमता रहता है। इस ऑर्बिट को halo orbit कहा जाता है। A satellite which is placed in the halo orbit, इसको सबसे बड़ी एडवांटेज क्या होती है कि ये कंटिन्यूसली सन को देख पाएगी, कंटिन्यूसली सन की फोटोज को खींच पाएगी। इसमें कभी भी आपको जो अर्थ का एक्लिप्स है ये देखने को नहीं मिलेगा, because अर्थ आपकी घूम रही है इस एरिया में और ये आपका कंटिन्यूसली जो है इस तरीके से घूमता रहेगा, ये कंटिन्यूसली सन को देखने की क्षमता रखता रहेगा। ये भी इसकी बहुत बड़ी एडवांटेज है जिसकी वजह से ये काफी एक इंटरेस्टिंग पॉइंट माना जाता है। सो L1 वही पॉइंट है बाय the way जहां पर ऑलरेडी नासा के द्वारा भी एक सोलर ऑब्जर्वेटरी को स्टेशन किया गया है जिसका नाम है SOHO, solar and heliospheric observatory satellite, also known as SOHO. तो इस पॉइंट पे हमारा भी मिशन फाइनली हमें देखने को मिलने वाला है। बहुत बड़ी बात है because अभी तक दुनिया में बहुत ही गिने चुने देश हैं जिन्होंने प्रयास किया है सन की तरफ मिशंस भेजने के लिए। अभी तक अगर आप देखें, एक अमेरिका है, उसके बाद यूरोपियन स्पेस एजेंसी है जिसके द्वारा जो है अमेरिका के ही साथ कोलैबोरेट करके मिशंस को भेजा गया है। और रिसेंटली हमने देखा था कि चाइना के द्वारा भी एक सोलर ऑब्जर्वेटरी को लॉन्च किया गया है पिछले साल अक्टूबर 2022 में। इसके अलावा कोई और देश नहीं, जापान नहीं, रशिया नहीं, कोई भी और देश नहीं है जिन्होंने सन की तरफ अपने मिशंस को भेजने का प्रयास किया हो। सबसे बड़ा मिशन जो कि बाय the way फिलहाल चलाया जा रहा है सन को स्टडी करने के लिए, वो नासा का पार्कर सोलर प्रोब है, जिसको दोस्तों 2018 में लॉन्च कर दिया गया था। ये आप यहां पे देख पाएंगे। और ये अभी सूर्य की तरफ जा रहा है, ये 2024 तक सूर्य के पास पहुंचेगा और ये जाकर के सन को प्रॉपरली स्टडी करने वाला है। तो ये ऑब्वियसली बहुत बड़ा मिशन है, लेकिन ये कुछ कुछ मिशंस हैं जो कि बाकी देशों के द्वारा लॉन्च करे गए हैं। हीलियोस टू सोलर प्रोब नासा ने बहुत साल पहले लॉन्च किया था, सोलर ऑर्बिटर नासा ने यूरोप के साथ मिलकर के लॉन्च किया है। लेकिन एज आई टोल्ड यू बहुत ही लिमिटेड मिशंस हैं जो कि नासा हुआ या कोई भी और हुआ जो कि सन की तरफ लॉन्च करता है। तो इसीलिए India has now basically entered a very very elite list of countries, because बहुत कम लोग हिम्मत करते हैं सन की तरफ एक मिशन को लॉन्च करने के लिए। देखते हैं जो भी नई डेवलपमेंट्स होंगी आपके सामने हम लोग लेकर आएंगे। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। जाने से पहले बताना चाहूंगा दोस्तों, pathfinder की पर्सपेक्टिव सीरीज को यदि आपने चेकआउट नहीं किया है प्लीज इसको जरूर देखिए, इससे आपकी काफी डाउट्स और स्ट्रैटेजीज को लेकर जो चीजें हैं वो क्लियर हो सकती हैं। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.